मैं यतिवर्य कुमार विजय आज आपको इस वीडियो में आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल बताऊंगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि राशिफल के बीच में मैं रोज़ाना एक यतिवाणी कार्यक्रम पेश किया करता हूं और उस यतिवाणी कार्यक्रम में आपके लिए किसी न किसी नए विषय पर जानकारी लेकर आता हूं। आज भी राशिफल के बीच में मैं यतिवाणी कार्यक्रम आपके लिए पेश करूंगा और आज भी मैंने एक नया विषय लिया है, जो नया विषय आज के दिन के संबंध का ही है। आज मैंने जो विषय लिया है वह है अंतर्राष्ट्रीय मित्रता दिवस, फ्रेंडशिप डे। तो आज 4 अगस्त को फ्रेंडशिप डे है, तो इस विषय पर मैं कुछ जानकारी आपके लिए लेकर आया हूँ। यह सब बातें मैं आपको यतिवाणी कार्यक्रम में राशिफल के बीच में बताऊंगा। <coughs> इस समय सबसे पहले देखते हैं कि आज के दिन का पंचांग क्या है। आज दिनांक 4 अगस्त 2019 रविवार का दिन, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि शाम को छह बजकर उनपचास मिनट तक रहेगी, फिर पंचमी तिथि शुरू होगी। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र मध्य रात्रि को एक बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद में हस्त नक्षत्र शुरू होगा। चंद्रमा सिंह राशि में सुबह नौ बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद में कन्या राशि में प्रवेश करेगा। आज का राहुकाल शाम को पाँच बजकर चालीस मिनट से सात बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। आज सर्वार्थ सिद्धि योग दिन रात रहेगा। अमृत सिद्धि योग मध्य रात्रि को एक बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू होगा, जो सूर्योदय तक रहेगा। रवि नामक शुभ योग सुबह सूर्योदय से शुरू होगा और मध्य रात्रि एक बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। आज भद्रा सुबह आठ बजकर पच्चीस मिनट से शुरू होगी, जो शाम को छः बजकर उनपचास मिनट तक चलती रहेगी। भद्रा के समय में कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि यह एक अशुभ समय होता है और इसमें अगर कोई काम शुरू किया जाता है तो वह शुभ फल नहीं देता है, अशुभ फल देता है, पूरा नहीं होता है, हानि करवा देता है। आज रविवार को पश्चिम दिशा में दिशाशूल रहता है, इसलिए अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो पश्चिम दिशा की यात्रा को टालना ठीक रहेगा। यह था आज के दिन का पंचांग। आज मैं आपको याद दिलवा दूं कि आज अंतर्राष्ट्रीय फ्रेंडशिप डे है, यानी कि मित्रता दिवस है। इस विषय में मैं आपको आगे जानकारी दूंगा। मित्रता दिवस की, अंतर्राष्ट्रीय मित्रता दिवस की आप सभी दर्शकों को हार्दिक शुभकामना। अब देखते हैं कि आज के दिन का बारह राशि वालों का दिन कैसा बीतेगा। <coughs> सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। मेष राशि के लिए आज का दिन साधारण रहेगा। कुछ कुछ काम थोड़े बहुत परिश्रम से बन जाएंगे और कुछ काम में अभी विघ्न बाधा या अड़चन बनी रहेगी। आपको अभी नया इन्वेस्ट नहीं करना है और न ही कोई नया काम शुरू करना है, वरना कुछ दिन बाद नई उलझन में आप फंस सकते हैं। अब देखते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए आज का दिन अच्छा और सुखद बीतने वाला है। आपको खुश होने के लिए कोई कारण मिल जाएगा। शायद आपके प्रेमी से या आपकी प्रेमिका से आपकी मुलाकात संभव हो, या फिर आज परिवार में भी कोई ऐसा समाचार आपके लिए आ सकता है जो विवाह से संबंधित हो, जिससे आपके लिए परिवार में आपको, आपके मन में और आपके परिवार में खुशियों की लहर दौड़ जाए। अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए दिन साधारण है। आज किसी से बहस में उलझना ठीक नहीं है। आज आपको किसी प्रॉपर्टी या संपत्ति के संबंध में कोई निर्णय करना पड़ सकता है। आपको कोई उकसा कर चिढ़ाने का प्रयास भी कर सकता है। बुरे और असामाजिक लोगों से आप दूर रहे। अब देखते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है। खुशियों से भरपूर और काम में भी आज नया कुछ सीखने के साथ लाभ मिलने के योग बने हुए हैं। भाई बहन से आज कोई गुप्त योजना या लाभ की योजना पर विचार विमर्श करना पड़ेगा। आपकी आर्थिक स्थिति है वह आज सुधरी भी रहेगी। अब देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है, सुखद और धनदायक भी है। आज आपको बैंक अथवा किसी और जगह से अगर लोन लेना है तो प्रयास करें, जल्दी आपको यह सुविधा मिल जाएगी। बड़े उच्च अधिकारी अथवा सभी लोगों से मुलाकात होने के योग भी आज आपके बने हुए हैं, वह सब सहयोग करेंगे। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन शानदार है। आज आप नया काम शुरू कर सकते हैं। किसी व्यापारिक अथवा किसी निजी यात्रा पर भी आप जा सकते हैं। इस राशि की महिलाएं आज बहुत जोश और उत्साह में रहेगी। खरीदारी भी के भी प्रबल योग बने हुए हैं। अब देखते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए आ, मदद की आज ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि आज का दिन आपके लिए साधारण से भी थोड़ा कमज़ोर ग्रह स्थिति वाला है। आज अपने खर्चे पर कंट्रोल करें और किसी की झूठी और चिकनी चुपड़ी झांसों वाली लाभदायक स्कीम में आप शामिल न हो। अब जैसा कि आप जानते हैं कि राशिफल के बीच में मैं रोज़ाना यतिवाणी कार्यक्रम आपके लिए पेश करता हूं और यतिवाणी कार्यक्रम में हमेशा किसी न किसी नए विषय पर मैं आपके लिए जानकारी लेकर आता हूं। आज भी मैं यतिवाणी कार्यक्रम में आपके लिए नई जानकारी लेकर आया हूं। अभी शुरू करता हूं। मैं आपको पूरी यतिवाणी के जो आज कार्यक्रम लेकर आया हूं बताने वाला हूं। लेकिन सबसे पहले आप सभी दर्शकों का यतिवाणी कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है और आप सभी यतिवाणी के दर्शकों को मित्रता दिवस की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामना।
आज मैं आपको विश्व फ्रेंडशिप डे यानी कि मित्रता दिवस के विषय में कुछ जानकारी बताने वाला हूँ। यह फ्रेंडी फ्रेंडशिप डे कब से मनाया जा रहा है, क्यों मनाया जा रहा है, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई और पहली बार कहाँ मनाया गया था आदि आदि मैं जानकारी आज के यतिवाणी कार्यक्रम में आपको देने वाला हूँ। आप मेरा यह पूरा प्रोग्राम बहुत ध्यान से देखें ताकि आजकल का ये जो चलन है फ्रेंडशिप डे, मित्रता दिवस या अनेक प्रकार के जो दिन होते हैं, इसका भी भारत में महत्व बढ़ता जा रहा है, तो जानकारी रखना बहुत ज़रूरी होता है। पिछले कुछ सालों से मित्रता दिवस भारत में भी बहुत ज़ोर शोर से मनाया जा रहा है। यह विशेषकर युवाओं में एक बहुत ही लोकप्रिय दिन है। सर्वप्रथम फ्रेंडशिप डे या मित्रता दिवस उन्नीस सौ अट्ठावन को अमेरिका में मनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय मैत्री दिवस प्रत्येक वर्ष विश्व के कई देश में मनाया जाता है। हालांकि दोस्ती का यह त्यौहार दुनिया भर में अलग-अलग तिथियों को मनाया जाता है, लेकिन इसके पीछे भावना हर जगह एक ही होती है, मित्रता एवं दोस्ती का सम्मान करना। दक्षिण अमेरिकी देशों से शुरू हुआ यह त्यौहार उरुग्वे, अर्जेंटीना, ब्राज़ील में 20 जुलाई को मनाया जाता है। पराग्वे जैसे देश में 30 जुलाई को मनाया जाता है, जबकि भारत है, मलेशिया है, बांग्लादेश है आदि ये जो दक्षिण एशिया के देश हैं, यहाँ पर अगस्त महीने के पहले रविवार को यह त्यौहार मनाया जाता है, यह दिन मनाया जाता है। दोस्ती वह रिश्ता है जो आप खुद तय करते हैं, जबकि बाकी सारे रिश्ते आपको बने बनाए मिलते हैं। ज़रा सोचिए कि एक दिन अगर आप अपने दोस्त सो दोस्तों से नहीं मिलते हैं तो कितने बेचैन हो जाते हैं और मौका मिलते ही उसकी खैरियत जानने की कोशिश करते हैं। आप समझ सकते हैं कि यह रिश्ता कितना खास है दोस्ती का। आज जिस तकनीकी युग में हम जी रहे हैं, उसने लोगों को एक दूसरे से काफ़ी करीब ला दिया है, लेकिन साथ ही साथ इसी तकनीक ने हमसे सुकून का वह समय छीन लिया जो हम आपस में बांटा कर बांट सकते थे या बांटा करते थे। आज हमने पूरी दुनिया को तो मुट्ठी में कैद कर लिया है, लेकिन इसके साथ ही हम खुद भी इतने मशगूल हो गए हैं कि एक तरह से सारी दुनिया से कट गए हैं। मित्र हो, सखा हो, दोस्त हो, फ्रेंड हो, चाहे किसी भी नाम से पुकारो, दोस्त की कोई परिभाषा हो ही नहीं सकती। दोस्त जिससे सब कुछ हम कहना चाहते हैं, दोस्त जिसको जी भरकर हम सुनना चाहते हैं। फ्रेंडशिप डे पर अपने सबसे प्यारे दोस्त को आप इस तरह याद करें या उसे एहसास कराएं कि आप उसके कितने करीब हैं। ऐसा दिल को छू लेने वाली मोहक शुभकामनाएं आप उनको दे सकते हैं कि वर्ष भर आपकी याद और आपकी स्मृति बनी रहे।
भारत में यह जो मित्रता दिवस के नाम पर अगस्त के प्रथम रविवार को मनाया जाता है और रविवार को फ्रेंडशिप डे या मित्रता दिवस रविवार को मनाने का कारण यह माना गया है कि रविवार के दिन भारत के अंदर लोगों की छुट्टी रहती है और वो दोस्तों के साथ ये दिन भरपूर एंजॉय कर सकते हैं। मित्रता दिवस एक बहुत आयामी और बहुत बड़ी सोच लिए दिवस होता है, क्योंकि मित्रता एक ऐसा रिश्ता है जो हर प्रकार की सोच जैसी की जाती है, जैसे कि धर्म, ऊंच, नीच, अमीर, गरीब, छोटा, बड़ा, लड़का, लड़की, पुरुष, महिला आदि सभी प्रकार के भेद से बहुत दूर और बड़ा और गहरा रिश्ता होता है। यह ऐसे प्राय दो समान विचारधारा धारा वाले लोगों के बीच में अपने आप ही गहरा हो जाता है, चाहे वह गरीब हो या अमीर हो, दोनों की विचारधारा एक है तो गहरी दोस्ती हो सकती है। लड़का हो लड़की हो और दोनों के अगर विचार समान है तो भी फ्रेंडशिप हो सकती है। जब दो समान विचारधारा वाले लोग मिलते हैं तो उनको पता भी नहीं चलता है कि यह रिश्ता कब जीवन के सभी सामाजिक रिश्तों से बड़ा और गहरा बन गया है। हर साल मेरे को भी मित्रता दिवस पर ढेरों फॉर्मली और नॉर्मल संदेश आते हैं। कुछ के जवाब मैं भी दे दिया करता हूँ। मैसेज इतने ज़्यादा होते हैं कि सबको जवाब देना मेरे लिए भी संभव नहीं होता है, मगर आज मैं आप सभी यतिवाणी के दर्शकों के लिए मेरी तरफ से आपकी और मेरी दोस्ती पर चार लाइन कहना चाहता हूँ और आपको हमारी मित्रता के इस दिवस की हार्दिक शुभकामना देता हूँ। चार लाइन यह है जो आप सभी दर्शकों को समर्पित है। तूफान में लोगों को सहारे भी मिल जाते हैं, दुनिया में सबसे प्यारी है ज़िंदगी, कुछ आप जैसे दोस्त ज़िंदगी से भी प्यारे मिल जाते हैं। जो देते हैं यति वाणी को दाद खुलकर वो खास बन जाते हैं, और जो देते हैं यति वाणी में मैसेज वो यार बन जाते हैं। एक बार फिर मैं आप सभी दर्शकों को मेरी तरफ से मित्रता दिवस की हार्दिक शुभकामना देता हूं और आपसे अनुरोध करना चाहता हूं कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज का दिन बहुत शुभ है, मित्रता दिवस है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबाएं और आपकी और मेरी मित्रता को और अधिक गहरा करें और ताउम्र तक पक्का करें। और आज का मेरा यह यतिवाणी कार्यक्रम जो है, यतिवाणी का कार्यक्रम का यह जो वीडियो है, आप अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। यह था आज के दिन का यतिवाणी कार्यक्रम। अब देखते हैं कि जो बाकी बची हुई राशियां हैं उनका आज का दिन कैसा बीतने वाला है। अगली हमारी राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है, लाभदायक है और आज आपको धन लाभ होगा लगभग लगभग निश्चित है। सीधे सरल कार्य करें और परिवार की आवश्यकता को भी पूरा करने की कोशिश करें। घर बैठे लाभ मिलने से परिवार में खुशियां बढ़ेगी। अब देखते हैं धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है। अपने कार्य पर ध्यान दें। कोई फेरबदल और विस्तार करना हो तो आज करें, आगे इसका लाभ मिलेगा। आपसे मिलने कोई आज कई लोग आपके घर पे या अलग-अलग मिलने के लिए आ सकते हैं। आपको शादी समारोह आदि में भी जाने का मौका मिल सकता है या किसी सामूहिक समारोह में भी जाने का मौका मिल सकता है। अब देखते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए दिन अच्छा है। कोई सोचा समझा काम आज शुरू करें, जल्दी पूरा हो जाएगा और इसका लाभ भी आपको आज या कल तक में मिल जाएगा। किसी नए मित्र अथवा व्यक्ति से भी आज मुलाकात हो सकती है। शाम को कोई शुभ समाचार मिलने से घर में खुशियाँ बढ़ेगी। अब देखते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा सा विपरीत हो गया है। फालतू की दौड़ धूप और परिश्रम बढ़ा सकता है। कई और भी तनाव मन में उभर सकते हैं। आज जो भी करे सोच समझ कर और सावधानी से करे, नहीं तो इसका खामियाजा भी आपको भुगतना पड़ सकता है। अब देखते हैं आखिर में मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए दिन आज का अच्छा है। अगर आप विवाहित है तो आज जीवन साथी का साथ और समर्पण आपको मिलेगा। प्रेमी संग मुलाकात का मौका मिलेगा या संपर्क होगा। अविवाहित आज अपने रिश्ते की बात आगे बढ़ाएं तो जल्दी ही रिश्ता भी तय हो जाएगा। आज पूरे दिन आपका मूड अच्छा रहेगा और दिन खुशहाली से बीतेगा। यह था आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल। राशिफल के बीच में मैंने यतिवाणी कार्यक्रम में आज मित्रता दिवस पर कुछ बात की है। कल फिर मैं नए वीडियो में नए पंचांग, नए राशिफल और यतिवाणी में किसी नए विषय पर जानकारी लेकर आऊँगा। तब तक जय जिनेंद्र।